कांग्रेस उपाध्यक्ष Rahul Gandhi के लिए अमेरिका हो ब्रिटेन, बर्कले की यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया हो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में संवाद के लिए जाए, वहां उनका एजेंडा एक ही होता, देश विरोध और अपने करियर पर पालिश करना। इस दौरान Rahul Gandhi ने देशहित को नुकसान पहुंचाने में कोई कोरकसर नहीं छोड़ते। विदेशी जमीन से अपने ही देश के बारे में इतना दुष्प्रचार किया जो कोई दुश्मन भी कभी नहीं करता। दरअसल केंद्र की modi सरकार को घेरने के चक्कर में वंशवाद, कश्मीर, भारत रूस संबंध, नोटबंदी जैसे तमाम विषयों पर वे बोले तो जरूर, लेकिन वह कांग्रेस पार्टी की हताशा और निराशा को ही जाहिर कर गए। आइए हम सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं कि राहुल ने क्या कहा और वे कैसे कांग्रेस पार्टी की ही पोल खोल गए। और आखिर हाल फिलहाल में सोनिया गांधी का मंच मिस्टर संन्यास का ऐलान करके पलटी मारना, ये सभी एक रणनीति का का हिस्सा है और टुकड़े टुकड़े टूल किट को एक्टिव करना था। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्या सत्ता के लिए कोई देश का सम्मान दांव पर लगा सकता है? ज्यादातर जवाब आएगा नहीं, परंतु कांग्रेस के अध्यक्ष Rahul Gandhi देश को बदनाम करने में अपनी शान समझने लगे हैं। विशेष बात यह है कि बगैर मुद्दों की गहराई में जाए कि उसका भारत की विदेश नीति पर क्या प्रभाव पड़ेगा, वे कुछ भी बोल आते हैं। घरेलू राजनीति में Rahul Gandhi को तो कोई गंभीरता से नहीं लेता, लेकिन विदेशी धरती पर अपने ही देश के विरुद्ध दिया गया उनका बयान देश के लिए मुश्किलें पैदा करता है। भारत जोड़ो ड्रामे के बाद ब्रिटेन पहुंचे Rahul Gandhi ने भारत को बदनाम करने की सारी हदें लांघ दी। आज़ादी का अमृत महोत्सव वर्ष में जब देश अपनी तरक्की और विरासत पर गौरवगान कर रहा है, ऐसे में Rahul Gandhi देश के साथ विश्वासघात कर रहे हैं। वह विदेशी सरजमी से देश को नीचा दिखाने की शर्मनाक कोशिश कर रहे हैं। वह कह रहे हैं भारत में लोकतंत्र खतरे में है और विदेश को इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए। जिस कश्मीर में वह तिरंगा फहराकर लौटे हैं उसे हिंसक जगह बता रहे हैं। उनके इस तरह के बयान 140 करोड़ देशवासियों का अपमान है, जिन्होंने लोकतंत्र पर भरोसा करते हुए एक बहुमत वाली सरकार को चुना है। पीएम narendermodi का विरोध के लिए वह भारत को नीचा दिखाते हैं, 140 करोड़ देशवासियों का अपमान करते हैं और जिस देश ने हम पर लंबे समय तक शासन किया उसी देश में जाकर उससे भारत के मामलों में दखल देने की बात करते हैं।
क्या देशवासी ऐसे शख्स को माफ कर सकते हैं? Rahul Gandhi दुनिया में एकमात्र ऐसे नेता हैं जो देश हो या विदेश अपने देश की प्रगति की बात न करके हमेशा भारत को कमजोर दिखाने की कोशिश करते हैं। वह चीन की तारीफों के पुल बांधते हैं, लेकिन भारत के प्रति उनके मुख से नफरत ही निकलता है। लंदन में राहुल ने यही किया। यहाँ तक उन्होंने भारत की तुलना यूक्रेन से कर दी। उन्होंने कहा, जो रूस यूक्रेन में कर रहा है, ठीक वही पैटर्न चीन भारत में डोकलाम और लद्दाख में दिखा रहा है। चीन ने भारत में डोकलाम और लद्दाख में अपनी सेना तैनात कर रखी है और अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख को भारत का हिस्सा मानने से इनकार करता है। यहाँ सवाल उठता है कि चीन ने Rahul Gandhi को ऐसा क्या दे दिया है कि वे लंदन जाकर भी भारत की प्रगति की बात करने के बजाय चीन की तारीफों के पुल बांधते हैं। Rahul Gandhi ने ली है भारत को बदनाम करने की सुपारी। अगर आप Rahul Gandhi के बयानों पर गौर करें तो उससे साफ जाहिर होता है कि वे अमेरिकी और यूरोपीय डीप स्टेट से भारत को बदनाम करने की सुपारी ले चुके हैं। भारत राष्ट्र नहीं यूनियन है, भारत में लोकतंत्र नष्ट हो गया, कश्मीर हिंसक जगह, विदेश नीति पर हमले, मीडिया पर सरकार का कब्जा आदि राहुल के बयानों पर गौर करें तो आप पाएंगे इस तरह के बयान तो देश विरोधी लोग देते हैं। अब इसके बदले उन्हें क्या मिला है या मिलेगा यह तो पता नहीं, लेकिन डीप स्टेट ने राहुल को भारत का जेलेंस्की बनाने का वादा जरूर किया है। Rahul Gandhi फिलहाल एक सप्ताह के ब्रिटेन के दौरे पर हैं। इस बार उन्होंने कहा कि भारत में लोकतंत्र नष्ट किया जा रहा है, लेकिन यूरोप ने इस ओर ध्यान नहीं दिया यानी हस्तक्षेप नहीं किया। इसका मतलब Rahul Gandhi चाहते हैं कि विदेशी ताकतें भारत में हस्तक्षेप करें। उनकी बातों से लगता है कि भारत को बदनाम करना ही उनका एजेंडा बन गया है। देश को बदनाम करने की ये साजिश बार-बार विदेशी धरती से होती है, कभी विदेशी दोस्तों के माध्यम से, कभी किसी और माध्यम से। यह अपने आप में सवाल खड़ा करती है कि कांग्रेस का एजेंडा क्या है। इसे विडंबना ही कहा जाएगा कि देश की सबसे पुरानी पार्टी के नेता Rahul Gandhi ब्रिटिश धरती पर जाकर भारत के आंतरिक मुद्दों पर बात करते हुए विदेशी दखल की बात करते हैं। वह ऐसा पहली बार नहीं कर रहे हैं। इससे पहले उन्होंने निकोलस बर्न और अमेरिका के हस्तक्षेप की मांग की थी। और हम सभी को याद है कि कैसे कांग्रेस ने हाल ही में जॉर्ज सोरोस के वित्तपोषित आख्यान को उछाला था। यह एक बार नहीं बल्कि भारत की संप्रभुता को कमजोर करने का एक सुनियोजित पैटर्न है। इससे यह भी साबित होता है कि राहुल विदेशी ताकतों के इशारों पर खेल रहे हैं।
सोशल मीडिया पर जीनत राना ने लिखा है, Rahul Gandhi के अनुसार भारत दुनिया का सबसे घटिया देश है। भारत को महत्व न दें, भारत जैसा दिखाया गया है वैसा नहीं है। लोकतंत्र नहीं, मीडिया अधिकार नहीं, अल्पसंख्यक अधिकार नहीं है। भारत में निवेश मत करो, वहां व्यापार का अवसर नहीं है, सब अडानी का है। भारत कायर है, कमजोर है। लोकतंत्र को फिर से शुरू करने के लिए अमेरिका और यूरोप से भारत पर प्रतिबंध लगाने का अनुरोध किया। धिक्कार है हमारे देश के ऐसे नागरिकों पर। यह कोई पहली बार नहीं है जब Rahul Gandhi ने विदेश जाकर भारत सरकार और भारत के आंतरिक मुद्दों को उठाया है। इसके पहले भी वह कई बार विदेशी धरती से भारत सरकार की आलोचना कर देशद्रोह कर चुके हैं। एक बार तो उन्होंने भारत की तुलना Pakistan से कर दी थी। आइए देखते हैं विदेशी धरती से कब कब Rahul Gandhi ने क्या-क्या कहा। 2 मार्च 2023 लंदन में कहा भारत यूनियन ऑफ स्टेट्स है। 21 मई 2022 लंदन में कहा BJP ने देश में मिट्टी का तेल छिड़क दिया है। 17 मार्च 2021 ब्राउन यूनिवर्सिटी में की गद्दाफी और सद्दाम से तुलना। 12 जनवरी 2019 दुबई में कहा भारत में इंटॉलरेंस है। 24 अगस्त 2018 लंदन में कहा भारत अब अच्छी स्थिति में नहीं है। मार्च 2018 मलेशिया में कहा नोटबंदी का प्रस्ताव मैं कचरे के डिब्बे में फेंक देता। मार्च 2018 सिंगापुर में कहा कुछ लोग चुनाव जीतने के लिए नफरत और हिंसा का सहारा ले रहे। जनवरी 2018 बहरीन में कहा सरकार जॉब क्रिएट करने में नाकाम रही। सितंबर 2017 अमेरिका में कहा अहिंसा की विचारधारा आज खतरे में। आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और काम से काम 10 ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें।